खबर से करते हैं। लखनऊ में जारी है सर्वदलीय बैठक। बैठक में सभी दलों के नेता प्रतिपक्ष मौजूद हैं। कल से शुरू हुआ होने वाले सत्र से पहले सर्वदलीय बैठक, विधानसभा सत्र को सुचारू रूप से चलाने पर मंथन। बड़ी जानकारी इस वक्त आपको बता दें कि कल से शुरू होने वाले सत्र से पहले सर्वदलीय बैठक। बड़ी जानकारी, ये बड़ी जानकारी आप देख रहे हैं। विधानसभा सत्र को सुचारू रूप से चलाने पर मंथन। बैठक में सभी दलों के नेता मौजूद हैं। लखनऊ में जारी है सर्वदलीय बैठक। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ निकिता सरीन मेरे सहयोगी लखनऊ से जुड़ रही हैं। निकिता, सर्वदलीय बैठक चल रही है, जानकारी क्या है आपके पास?
देखिए सौरभ, कल से जिस तरीके से विधानसभा का monsoon session शुरू हो रहा है, ऐसे में आ, कह सकते हैं कि लोकसभा चुनाव के बाद ये पहला सत्र है और कल जिस तरीके से दो अगस्त तक ये पूरा सत्र चलेगा और इससे ठीक पहले यानी कि आज सर्वदलीय बैठक बुलाई गई थी। हालांकि मुख्यमंत्री को भी इस बैठक में शामिल होना था, लेकिन किसी कारणवश मुख्यमंत्री yogi adityanath इस बैठक में मौजूद नहीं थे। आपको बता दें कि जिस तरीके से ओम प्रकाश राजभर की अगर मैं बात करूं, माता प्रसाद पांडे, सुरेश खन्ना, आराधना मोना मिश्र, राजा भैया, ये सभी सर्वदलीय बैठक में मौजूद थे। और जिस तरीके से इस बैठक का साफ तौर पर जो मकसद है वो यही है क्योंकि कल से सत्र शुरू हो रहा है और सत्र सुचारू रूप से चले, पहली बात, और दूसरा अपनी बात रखें आसानी से और बहुत ही शांतिपूर्वक जो सत्र है वो पूरी तरीके से ओवर हो जाए, इसमें कोई भी कैओस क्रिएट ना हो और साथ ही साथ जो सत्र है उसका टाइम ना वेस्ट किया जाए। साथ ही साथ सबसे अहम बात कि विपक्ष जिस तरीके से कल सरकार को घेरेगा, क्योंकि विपक्ष के पास इस बार कई सारे मुद्दे हैं, चाहे महंगाई का मुद्दा हो।
जी
हमने अभी समाजवादी पार्टी विधायक रविदास मल्होत्रा से भी बात की थी, उन्होंने भी कहा कि बाढ़ का मुद्दा, आरक्षण का मुद्दा, महंगाई का मुद्दा और तमाम मुद्दे हैं जिस पर विपक्ष कल हावी जरूर होगा सरकार पर। तो ऐसे में उनको किस तरीके से जवाब देना है, इन सभी पे बातचीत हुई है, चर्चाएं हुई हैं। साथ ही साथ आपको बता दूं कि जिस तरीके से मुख्य सचेतक को लेकर के भी माता प्रसाद पांडे को यहाँ पर समाजवादी पार्टी की ओर से मुख्य सचेतक के रूप में, मैं अगर बात करूं ऑपोजिशन की, माफ करिएगा, तो जिस तरीके से माता प्रसाद पांडे को नेता विपक्ष यहाँ पर चुना गया है, तो इस बार समाजवादी पार्टी ने भी कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि ये जो ब्राह्मण का कार्ड है वो खेला है। इस पर भी जब हमने मुख्य सचेतक विधानसभा में बात की आ, आ, कमाल अख्तर से, तो उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि यहाँ पर उनका जो ए का फॉर्मूला है वो अब बदलता नजर आ रहा है, यानी कि ए अब अल्पसंख्यक नहीं अगड़ा है। तो फिलहाल इन तमाम चीज़ों पर आज वार्तालाप हुई है, चर्चाएं हुई हैं, सत्र शुरू हो रहा है, दो अगस्त तक ये सत्र चलेगा और ऐसे में विपक्ष किस तरीके से घेरेगा, किस तरीके से जवाब देना है, टाइम वेस्ट नहीं करना है।
अब बिल्कुल निकिता, जैसा कि आप कह रहे हैं कि ए मतलब अगड़ा हो गया, अभी अगर देखा जाए गणित की ही भाषा में बात करें, अगड़ा पिछड़ा मिलाकर एक शक्ति बन जाएगी, एक संख्या बल हो जाएगा। akhilesh yadav कहीं ना कहीं एक तीर से दो निशाना साध रहे हैं, उनके जेहन में कहीं ना कहीं दो हज़ार सत्ताईस है, वो अभी से प्रिपरेशन करते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि लोकसभा के नतीजे आए, अप्रत्याशित नतीजे आए, समाजवादी पार्टी के लिए बेहतरीन आ, मौका रहा। अब कहीं ना कहीं इसी से उत्साहित होकर ब्राह्मणों को अगर akhilesh yadav ने साध लिया तो पिछले समाज में उनकी पैठ है ही है।
निश्चित तौर पर देखिए, जिस तरीके से इस बार भी अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर कार्ड खेला है और जिस तरीके से आपने भी बताया, मैं ये बात रखना चाह रही थी कि akhilesh yadav समाजवादी पार्टी चीफ, उनका साफ तौर पर इशारा अब दो हज़ार सत्ताईस की ओर भी है, क्योंकि एक बड़ा टारगेट विधानसभा चुनाव की ओर भी जा सकता है। और ऐसे में जिस तरीके से उन्होंने देखिए ए को तब्दील कर दिया है और यहाँ पर जिस तरीके से राहुल गांधी के साथ भी वो तमाम सभाओं में मौजूद थे और उन्होंने उसका जब फुल फॉर्म बताया पी डी ए का, यानी कि पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक और साथ ही अगड़ा, और ऐसे में अभी जिस तरीके से जो सचेतक हैं वो भी बता रहे हैं विधानसभा के कि यहाँ पर अगड़ा भी है और ऐसा खेल जिस तरीके से ऐसा कोई खेल नहीं है, आप लोग गणित नहीं समझ रहे हैं।
हम्म
तो फिलहाल अपनी वो गणित पर काम तो ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन अब बड़ी बात यह है कि उनका साफ तौर पर दो हज़ार सत्ताईस का जो टारगेट है कहीं ना कहीं उसको चलते हुए उन्होंने ये जो हुक्म का इक्का यानी कि कार्ड खेला है, यहाँ पर जो जो ब्राह्मण कार्ड खेला है, इसके कई मायने अब निकल के आ रहे हैं।
हम्म
हालांकि कल जिस तरीके से अब सत्र का आगाज है और अनुपूरक बजट भी है, साथ ही साथ विपक्ष के पास कई मुद्दे भी हैं घेरने के लिए, तो सर्वदलीय बैठक में फिलहाल ये सारी चीजें निकल के आई हैं कि कल किस तरीके से सुचारू रूप से विधानसभा सत्र आराम से एंड पूर्वक पीसफुली हो जाए, उसके लिए क्या क्या स्टेप्स लिए जाएं। इसमें समाजवाद समाज ये विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना की अगर बात करूं तो उनकी अगुवाई में सत्र हुआ है, सुरेश खन्ना भी मौजूद थे। हालांकि किसी वजह से मुख्यमंत्री yogi adityanath मौजूद नहीं रह पाए, लेकिन जो ये पूरी बैठक हुई है इसमें यही सब जो डिसीजंस हैं और ये एक फॉर्मेलिटी बैठक है जो सत्र से पहले होती ही होती है कि सत्र सुचारू रूप से चले।
नहीं निकिता, जो आप कह रही हैं कि मुख्यमंत्री yogi adityanath क्योंकि अभी मौजूदा समय में दिल्ली में है, दिल्ली में बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों की अभी बैठक हुई है, यहाँ पर बातचीत की गई, शायद यही वजह है कि समय जो है नहीं मिल पाया। यहाँ पर चार बजे का कार्यक्रम रखा। अभी कुछ देर पहले मैं दर्शकों को बता रहा था कि बैठक खत्म हुई है, तेरह राज्यों की, यानी मुख्यमंत्री यहाँ पर अभी बैठक कर रहे हैं, यही वजह है शायद।
जाहिर है क्योंकि मुख्यमंत्री yogi adityanath दिल्ली में चल रहे हैं और वहां पर कई प्रेजेंटेशन और कई बैठकें हैं, उसका हिस्सा हैं।
हम्म
तेरह मुख्यमंत्री उनके साथ और भी मौजूद हैं और आज का जो टाइम है चार बजे का, वो रखा गया था सर्वदलीय बैठक का।
हम्म
यही एक वजह है कि मुख्यमंत्री इतनी जल्दी यहाँ पर नहीं पहुँच सके, लेकिन जो बैठक है वो फिलहाल हुई और बैठक को जो कंडक्ट है वो सतीश महाना जो विधानसभा अध्यक्ष हैं उन्होंने और साथ ही सुरेश खन्ना ने किया और जो अपनी बात है वो कहीं ना कहीं जो लोग अंदर बुलाए गए थे उन तक जरूर पहुंचा दी। तो फिलहाल जिस तरीके से आपने भी कहा कि मुख्यमंत्री अभी यहाँ नहीं पहुंच पाए हैं, जिसकी वजह से आज सर्वदलीय बैठक में वो नहीं दिखे।
हाँ बिल्कुल। लेकिन अगर बात किया जाए, देखिए विपक्ष के पास सरकार को घेरने के लिए बहुत मुद्दे हो सकते हैं और रहने भी चाहिए, लेकिन सवाल ये कि इन सब के बीच में क्या जनता की आवाज तो नहीं दब जाएगी कि इन्हीं माननीयों से, इन्हीं सम्माननीयों से जनता की उम्मीदें लगी होती हैं कि यही सार्थक चर्चा करेंगे और तभी जाकर सदन के पटल पर बातें रखी जाएंगी और एक सार्थक चीज सदन मानसून सत्र के बाद निकल कर सामने आए, कहीं वो तो नहीं दब जाएगा?
देखिए, अभी फिलहाल हमने जिस तरीके से बात की, समाजवादी विधायक है रविदास मल्होत्रा, उन्होंने बड़े आक्रोश में कई मुद्दे गिना दिए हैं कि वो मतलब समझ लीजिए जिस तरीके से ऑपोजिशन ऑपोजिशन लग रहा है कि सत्र शुरू होने का इंतज़ार कर रहा है कि किस तरीके से सत्र शुरू हो और वो हमलावर हो जाए।
हम हाँ
तो फिलहाल ये देखने को ज़रूर मिलेगा और साफ तौर पर उनका जो मुद्दा है नेम प्लेट का मुद्दा, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल रोक लगाई।
हम्म
दूसरी बात अगर मैं आरक्षण के मुद्दे को लेकर के करूँ, महंगाई के मुद्दे को लेकर के करूं, उनका ये मानना है कि ये जनता से जुड़े मुद्दे हैं जो हमको पटल पर रखने हैं, जिसके लिए हमको सरकार को घेरना है।
हम्म हम्म
तो फिलहाल ये जो जवाबदेही यानी कि एक डिबेट है वो सुचारू रूप से होनी चाहिए।
बिल्कुल।
हमेशा जब ऐसा सत्र होता है तो ऑपोजिशन को बोलने का भी मौका होता है और सरकार अपने मुद्दे भी रखती है, लेकिन ये जो रूप है वो कई बार भयानक हो जाता है। तो सर्वदलीय बैठक का भी साफ तौर पर यही मतलब था, इसीलिए सबको अंदर बुलाया था कि आप मुद्दे जरूर रखिए, मुद्दे रोकने से आपको कोई मना नहीं कर रहा है।
हम्म
सरकार के पास अपनी बातें हैं, ऑपोजिशन के पास अपनी बातें हैं, लेकिन उसको ठीक ढंग से रखिए जिससे सत्र का जो टाइम है वो भी ना खपे, वो भी ना जाए और अपनी बात भी जनता तक रखा ही जाए, क्योंकि समाजवादी पार्टी साफ तौर पर कह रही है कि उनके जो मुद्दे हैं वो जनता से जुड़े हैं, तो अपने मुद्दे जरूर रखें लेकिन सुचारू रूप से।
हम्म बिल्कुल। चलिए निकिता, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बढ़ते खबरों में आगे माता प्रसाद पांडे।